Welcome to my YouTube channel Englishhub 99। चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं english grammar वाले सेक्शन में टेंस। इसके पहले मैंने टेंस के Paribhasha को बताया है कि टेंस क्या होते हैं। किसी भी कार्य का या फिर किसी का घट किसी घटना का समय के साथ जो संबंध होता है उसी को टेंस बोलते हैं। और कोई भी कार्य या कोई भी घटना तीन स्टेज में होता है, मतलब तीन अवस्थाओं में होता है, इसीलिए टेंस कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। पहला Present tense होता है, जो कार्य या घटना वर्तमान समय में होता है। दूसरा पास्ट टेंस होता है, जो कार्य घटना बीते हुए समय में होता है। और थर्ड नंबर होता है फ्यूचर टेंस, कोई भी कार्य या घटना आने वाले समय में होता है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं प्रेजेंट इंडिफिनिट, मतलब Present tense में चार फॉर्मेट होते हैं। पहले फॉर्मेट को देखते हैं। Present indefinite tense. Indefinite का मीन्स होता है अनिश्चित, मतलब वर्तमान समय में हमारा कार्य क्या होता है? अनिश्चित होता है। इसका क्या पहचान है, चलिए हम Paribhasha के माध्यम से देखते हैं। इस टेंस में मेन Verb मुख्य क्रिया, मुख्य क्रिया क्या होते हैं इसके पहले मैंने आपको बताया है, उसको देख लेंगे। इस टेंस में मेन Verb मुख्य क्रिया मतलब कोई कार्य, मुख्य क्रिया के साथ ता है, ती है, ते है, ता हूँ आदि शब्द आते हैं। इसमें हेल्पिंग Verb डू या डज का प्रयोग करते हैं तथा Verb के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करते हैं। पहला फॉर्मेट है अफर्मेटिव सेंटेंस, मतलब सकारात्मक वाक्य। सकारात्मक सकारात्मक वाक्य में क्या होता है, पहले Subject को राइट करते हैं, उसके बाद Verb के फर्स्ट फॉर्म में यस या यस लगाते हैं और यस या यस नहीं लगाते हैं, उसके बाद Object. यदि हमारा subject third person singular subject होगा, मतलब मतलब यदि हमारा Subject इस टाइप का होगा, थर्ड पर्सन का मतलब ये होता है जिसके बारे में बात की जाती है, जैसे ही वह, दिस या सी वह, स्त्री के लिए दैट वह, इट या इस या वह, राम पुरुष के लिए केवल, सीता स्त्री के लिए केवल, टेबल एक वस्तु का नाम, चेयर एक वस्तु एक वस्तु का नाम, एक जंतु का नाम। मतलब ये सभी जो होते हैं ये थर्ड पर्सन सिंगुलर Subject में आते हैं। अब आप इसको याद कर लेंगे कि ये थर्ड पर्सन है और इसके साथ क्या रूल होगा। चलिए हम आगे देखते हैं। Subject यदि हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर Subject रहेगा तो यस या यस लगाएंगे, उसके बाद Object को राइट कर देंगे। लेकिन किसके साथ यस या यस लगाएंगे इसको हम आगे देखते हैं। नोट, पहले आप ये देखिए, अंत में यदि कोई हमारा मेन Verb है, जैसे डू का मीन्स करना होता है, यदि हमारे मेन Verb के लास्ट में ओ रहेगा तो ई एस लगाएंगे, यदि लास्ट में ओ रहेगा तो भी ई एस लगाएंगे, डबल एस रहेगा या फिर एस एच रहेगा तो ई एस लगाएंगे। और यदि क्राई, यदि लास्ट में वाई रहेगा उसके पहले कॉन्सोनेंट रहेगा तब वाई को हटाते हैं, आई ई एस लगा देते हैं। मतलब आप ये समझ सकते हैं कि वाई के स्थान पर आई राइट कर देते हैं और एस ऐड कर देते हैं। वैसे फ्लाई वाई के पहले कॉन्सोनेंट है, व्यंजन है, इसलिए हम ई एस लगा देते हैं। वाई के प्लेस पर आई और उसके बाद ई एस। वैसे प्ले का मीन्स खेलना होता है, लेकिन हम देख रहे हैं कि यहाँ पर वाई के पहले क्या है, ए है। तो वाई के पहले यदि कोई वावेल्स रहेगा जैसे ए ई आई ओ यू, उसमें केवल क्या लगाएंगे, यस। ये केवल थोड़ा बेसिक रूल है, मतलब इतना ध्यान रखना है। मतलब ऐसा आएगा तो यस या यस लगाएंगे और ऐसा नहीं आएगा तो मतलब केवल आप यस लगा देंगे, राइट हो जाए। जैसे मान लीजिए रीड आ गया, तो रीड का मीन्स पढ़ना, इसका कोई रूल हमें नहीं पता है, मैंने आपको नहीं बताया है, तो इसमें केवल आप क्या लगा देंगे, यस लगा देंगे। चलिए हम फार्मे एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। राम बाजार जाता है, यहाँ पर लास्ट में जाने का काम हो रहा है और जाने के साथ ता है, और यहाँ पर Subject क्या है, कौन जा रहा है, राम। तो यहाँ पर राम किसी एक वस्तु व्यक्ति का नाम है, इसलिए हमारा थर्ड पर्सन है, तो थर्ड पर्सन के साथ यस या यस लगाएंगे, लेकिन लास्ट में हमारा ओ है तो इसलिए हम यस लगाएंगे। राम गोज टू मार्केट। हम एक पार्ट याद करते हैं, वी, जो हमारा बी है थर्ड पर्सन नहीं है बल्कि थर्ड पर्सन को छोड़कर है। मैंने आपको क्या बताया कि थर्ड पर्सन को छोड़कर रहेगा तो हम यस या यस नहीं लगाएंगे, केवल जो हमारा मेन Verb होगा, जो मुख्य क्रिया होगी, सीधा उसको राइट कर देंगे। वी लर्न अ लेसन, हम एक पाठ याद करते हैं। वास्तव में बी है क्या, बी हमारा सेकेंड पर्सन का प्लूरल है। वही उसके बाद हमारा आता है नेगेटिव सेंटेंस। नेगेटिव सेंटेंस का मीन्स होता है नकारात्मक वाक्य। और आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि किसी भी टेंस के चार फॉर्मेट होते हैं। पहला फॉर्मेट अफर्मेटिव होता है, दूसरा नेगेटिव होता है, तीसरा इंट्रोगेटिव होता है, चौथा डबल इंट्रोगेटिव या फिर डब्ल्यू एच इंट्रोगेटिव कहते हैं। नेगेटिव सेंटेंस में क्या होगा, Subject Verb का फर्स्ट फॉर्म यस या यस इसमें नहीं रहेगा, इसमें यस या यस नहीं रहेगा। उसके बाद Verb का फर्स्ट फॉर्म के बाद नॉट लगा देंगे, उसके बाद Object राइट कर देंगे। Subject, Subject के अनुसार डू या डज लगाएंगे, उसके बाद Verb का फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद नॉट, उसके बाद Object. मतलब यदि हमारा subject third person singular subject होगा तो डज लगा देंगे, उसके बाद Verb का फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद नॉट, उसके बाद Object. लेकिन हमारा Subject यदि थर्ड पर्सन सिंगुलर Subject नहीं होगा तो हम डज नहीं लगाएंगे, बल्कि क्या लगाएंगे, डू। जैसे यहाँ पर देखिए, राम बाजार नहीं जाता है, तो यहाँ पर जाने के सामने ता है और कौन एक व्यक्ति है, तो राम थर्ड पर्सन सिंगुलर है, इसलिए क्या राइट करेंगे, does not. Third person singular subject को छोड़कर आएगा तो आप डू नॉट राइट करेंगे। Ram does not go to market, वैसे हम बाजार नहीं जाते हैं, यहाँ पे हमको इंग्लिश में बी बोलते हैं, बी हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर Subject नहीं है, तो हम क्या राइट कर देंगे, do not, do not go to market. उसके बाद हमारा फॉर्मेट आता है इंट्रोगेटिव सेंटेंस।
हमारा फॉर्मेट आता है इंट्रोगेटिव सेंटेंस मीन्स प्रश्नवाचक वाक्य। तो प्रश्नवाचक वाक्य में जैसे हिंदी जो सेंटेंस रहेगा क्या, हमारे पहली बात तो जो हमारे इंट्रोगेटिव सेंटेंस होते हैं टू टाइप्स के होते हैं। पहला ऐसा हिंदी सेंटेंस जिसका हिंदी वाक्य क्या से स्टार्ट होता है, और दूसरा जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है उसके वाक्य के बीच में क्या, कब, कैसे, किसे, कैसे, विच, कौन सा, ये सभी वाक्य बीच में आते हैं। तो जब फर्स्ट टाइप का इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, मतलब क्या से स्टार्ट वाले होते हैं, तो हमारा सेंटेंस चाहे टेंस का हो या कोई भी सिंपल सेंटेंस हो या फिर मोडाल्स का हो, तो उसमें सबसे पहले हम हेल्पिंग Verb को ही राइट कर देते हैं। तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस, क्या राम बाजार जाता है, तो हमारा जो सेंटेंस स्टार्ट है क्या से स्टार्ट है और लास्ट में ता भी है। तो राम किसी एक पहले Subject पर जाएंगे तो Subject हमारा राम किसी व्यक्ति का नाम है, तो थर्ड पर्सन है तो थर्ड पर्सन के साथ डज राइट करेंगे, ऑन कोई Subject थर्ड पर्सन को छोड़कर आएगा तो हम do right कर देंगे। जैसे does Ram go to market. क्या हम पहले आप कैसे राइट करेंगे, पहले डू या does according to subject. Subject हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर Subject रहेगा तो डज का प्रयोग, और कोई Subject आएगा तो हमें सोचना नहीं है कि कौन सा Subject है कौन सा नहीं है। तो यदि और कोई Subject आएगा तो उसके साथ डू का प्रयोग। उसके बाद Subject के बाद हमेशा नॉट का प्रयोग करते हैं, Verb का फर्स्ट, फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद Object, उसके बाद क्वेश्चन मार्क्स। क्या हम बाजार नहीं जाते हैं, इंट्रोगेटिव सेंटेंस में नहीं शब्द आ सकते हैं। क्या हम बाजार नहीं जाते हैं, तो हम जो है हमको इंग्लिश में बी बोलते हैं और बी हमारा जो है थर्ड पर्सन सिंगुलर Subject नहीं है, इसलिए हम डज नहीं राइट करेंगे, बल्कि क्या राइट करेंगे, do. Do we not go to market. उसके बाद हमारा फोर्थ फॉर्मेट है डब्ल्यू एच इंट्रोगेटिव सेंटेंस। यह सेंटेंस कैसे स्टार्ट होता है, व्हाट मतलब क्या, व्हेन मतलब कब, वेयर मतलब कहाँ, हुम मतलब किसे, हाउ मतलब कैसे, विच मतलब कौन सा, how much, how many मतलब कितने या कितना। यदि हमारा काउंटेबल रहेगा जिसको गिना जा सके तो how many का प्रयोग करेंगे, और जिसको गिना नहीं जा सकता उसके how much. Rules क्या है, फार्मूले क्या है, पहले डब्ल्यू एच वर्ड मतलब क्वेश्चनिंग वर्ड को राइट करेंगे, उसके बाद डू या डज अकॉर्डिंग टू Subject मतलब Subject को देखते हुए, उसके बाद नहीं रहेगा तो not Subject के बाद Verb का फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद Object, उसके बाद क्वेश्चन मार्क। आप क्या खाते हो, तो यहाँ पर क्या देख रहे हैं, ते है तो हो है, लेकिन यहाँ बीच में क्या आया है, तो पहले हम क्या की मतलब जो क्वेश्चनिंग वर्ड होगा, शब्द होगा, पहले उसी की अंग्रेजी राइट करेंगे। क्या को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, व्हाट। उसके बाद Subject क्या है, आप। आपको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, यू। और यू हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर Subject नहीं है। यदि हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर Subject होता तो do right करते हैं, थर्ड पर्सन सिंगुलर Subject नहीं है इसलिए हम क्या राइट करेंगे, डज। उसके बाद Verb का फर्स्ट फॉर्म।
उसके बाद क्या है, मैं पार्क में क्यों खेलता हूँ, यहाँ पर क्यों आया है और खेलने के साथ ता है, यहाँ खेलना एक क्या है, कार्य है। तो पहले क्यों को इंग्लिश राइट करेंगे, क्यों को इंग्लिश में बोलते हैं वाई। उसके बाद मैं को यहाँ खेलने का कार्य कौन कर रहा है, मैं, तो मैं को इंग्लिश में बोलते हैं आई। आई हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर Subject नहीं है, इसलिए हम किसका प्रयोग करेंगे, डू. उसके बाद प्ले का मीन्स खेलना इन द पार्क. ये हमारा प्रेजेंट पर Present indefinite tense का पार्ट समाप्त होता है। इसके बाद हम बताएंगे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस। इसके पहले आपको ये देख लेना चाहिए कि Subject क्या होते हैं, Object क्या होते हैं, मेन Verb क्या होते हैं, हेल्पिंग Verb. इसके वीडियो को मैंने बनाया है, आप ज़रूर जाकर देखिए।